Welcome back students हमारे इस नए वीडियो पे, और आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है Analytical Paragraph. ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपका आएगा क्लास टेन में, और इसे लिखना है आपको हंड्रेड से हंड्रेड एंड ट्वेंटी वर्ड्स में। पहले हम बता देते हैं कि एक्चुअली ये है क्या। इसे हम बोलते हैं डेटा एनालिसिस, यानी कि आपके सामने एक डेटा रहेगा, उसको आपको एनालाइज करना है और उसको बताना है पैराग्राफ के आकार में। बड़े-बड़े जो कंपनी होते हैं, न्यूज़ चैनल होते हैं, इसमें डेटा एनालिस्ट का एक पोस्ट होता है, उनको बतौर वहाँ पर रखा जाता है। क्यों? क्योंकि वो डेटा को फॉर्मुलेट करते हैं। तो, तो इसमें लैंग्वेज का ज्ञान तो बहुत अच्छी तरीके से होना चाहिए। मतलब मान लो कोई न्यूज़ आ रही है आपके पास, तो जो न्यूज़ आ रहा है, न्यूज़ जिस तरीके से पॉइंट बाय पॉइंट सोर्स आपके पास आ रहा है, अब ऐसा तो नहीं बोल सकते है ना, आपको उसको एक लिटरेचर का फॉर्म देना पड़ेगा और फिर लोगों के सामने प्रेजेंट करना पड़ेगा। ये न्यूज़ चैनल में होता है जनरली। तो जब ये लोग रिपोर्ट बनाते हैं तब इस डेटा को एनालाइज करते हैं, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं, अब जब हम, आप इस डेटा को एनालाइज करने के बाद पैराग्राफ के रूप में इसको प्रेजेंट करोगे तो उसको हम कहेंगे Analytical Paragraph, क्योंकि इसको एनालिसिस करके ये पैराग्राफ बनाया गया है, ठीक है। ये, ये डेटा इस फॉर्म में है और आपने इसको पैराग्राफ के फॉर्म में लिखा है, ठीक है। Analytical Paragraph समझ में आया। अब इस पैराग्राफ को करने के लिए आपको तीन स्टेप याद रखने हैं, इसको आप याद रखिएगा। कौन-कौन से स्टेप हैं वो? पहला वाला जो स्टेप है वो है इंट्रोडक्शन स्टेप। मतलब आपको पहले इंट्रोडक्शन देखिए समझा देना होगा कि आप कहना क्या चाह रहे हो, किसके ऊपर ये डेटा है, ठीक है, ये जो चार्ट है ये किसके ऊपर है, ये कहना क्या चाहता है। तो इसका पहले इंट्रोडक्शन होगा। इसके बाद अगला जो पॉइंट आता है वो है बॉडी। बॉडी मतलब, बॉडी मतलब है कि इंट्रोडक्शन के बाद वाला जो पार्ट है बॉडी, उसमें आपका मेन कंटेंट रहेगा कि ये जो टोटल जो आपको ये डेटा मिला है, इस डेटा के बारे में आपको एकदम डिटेल में आप बताओगे कि हाँ आपको कौन सा डेटा कैसा मिला है। और लास्ट में है कंक्लूजन, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये कंक्लूजन। कंक्लूजन मतलब, कंक्लूजन मतलब है जहां पर आप अपना ओपिनियन दोगे, इस डेटा से आप क्या एनालाइज कर पाए। एक ऐसी चीज आपको बताना है जो यहाँ पर दिया नहीं हुआ है, लेकिन इस डेटा को एनालाइज करके आप उसको डिकोड कर चुके हो कि मुझे इससे ये जानकारी एक सामने आ गई, वो क्लियर हो गया। तो मैं आपको पहले बताता हूँ इस एग्जाम्पल को देके, यहाँ से ही फॉर्मेट, इस एग्जाम्पल से ही आपको फॉर्मेट मैंने समझा दिया है, यहाँ पर एग्जाम्पल से मैं बता रहा हूँ आपको किस तरीके से करना है। तो आप देखो यहाँ पर एक चार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये चार्ट आप देख रहे हो, ऊपर में क्या लिखा हुआ है, proportion of people from each household type living in poverty। मतलब यहाँ पर कुछ प्रोपोर्शन दिखाए गए हैं। इस प्रोपोर्शन को इस फॉर्म में दिखाया गया है और इसमें क्या है कि गरीबी में जी रहे जो परिवार है उसके टाइप को यहाँ पर बताया गया है। तो इसमें कलर डिफरेंट कलर का है। तो ये जो कलर को जो रिप्रेजेंट कर रहा है, मैं और थोड़ा जूम फोकस करके दिखाता हूँ। देखो ये वाला जो कलर है यह है single aged person. Single aged person मतलब है कि जो अनमैरिड है, क्लियर। इसके बाद एजेड कपल, ये है एजेड कपल। इसके बाद आता है सिंगल विदाउट चिल्ड्रन, अकेले रहते हैं, बच्चे नहीं है, ठीक है। इसके बाद कपल विदाउट चिल्ड्रन, कपल है, हस्बैंड वाइफ है और उनके विदाउट विदाउट चिल्ड्रन मतलब उनके बच्चे उनके साथ नहीं रहते। तो ये सिंगल जो है उनके साथ बच्चे नहीं रहते, ये ग्रीन कलर से शो हो रहा है। और कपल विदाउट चिल्ड्रन, जो कपल हैं लेकिन बच्चे के बिना रह रहे हैं, ये ब्लू से डिनोट हो रहा है। उसके बाद सोल पेरेंट्स, सोल पेरेंट्स कौन होते हैं? मतलब मम्मी या पापा में से कोई एक रह रहा है बच्चे के साथ, तो ये सोल पेरेंट्स हो गया। इसके बाद कपल विद चिल्ड्रन, कपल जो रह रहे हैं बच्चों के साथ, और ऑल हाउस होल्ड मतलब फुल फैमिली है। तो ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में क्या दिया है देखो, कहाँ का ये चार्ट है, क्या इसके बगैर पता नहीं। The pie chart shows the proportion of people from different households living in poverty in the UK 2002। United Kingdom 2002 का ये डेटा है, जो परिवार है जो पॉवर्टी में जी रहे हैं, गरीबी में जी रहे हैं। देखो तो फिर भारत की ये समस्या नहीं है, ये एक वैश्विक समस्या है poverty. Write an analytical paragraph to describe the information in 100 and 120 words, मतलब 100 से 120 वर्ड में आपको Analytical Paragraph लिखना है, मतलब एनालिसिस करके लिखना होगा 100 से 120 वर्ड में। जो चार्ट दिया गया है ये इसके बारे में। तो अब आपका आंसर अब शुरू होता है। आपका आंसर शुरू होता है यहाँ से। पहला है इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन के लिए आपको ज़्यादा माथापच्ची करने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन में ही आपको मिल रहा है कंटेंट। तो आप क्या लिखोगे, the given pie chart illustrates seven different categories of households living in poverty in the UK 2002। मतलब ये जो पाई चार्ट है ये सात कैटेगरी के परिवारों को दर्शाता है जो कि पॉवर्टी में है। ये सात कैटेगरी यहाँ पर सात है, गिन लो, ठीक है।
ये फर्स्ट तो आपका इंट्रोडक्शन कंप्लीट हो गया। अब आता है बॉडी। बॉडी में यहाँ पर आपको बताना है कि इस पाई चार्ट में आपको क्या दिख रहा है, तो कौन सा परसेंट है। तो ये बहुत आसान है, बॉडी लिखना तो बेहद आसान है। अब यहाँ पर क्या लिखा है देखो, मतलब कि कौन सा परसेंट कितना है आप लिख दो यहाँ पर। तो it is it is clearly evident from the pie chart that 26 of the total poverty stricken household are those of sole parents. मतलब ये जो 26 हैं ये सोल पेरेंट्स है। 26% लोग जो गरीबी में है वो सोल पेरेंट्स है। कैसे इसको पता चला? 26% सोल पेरेंट्स, ये 26% ये जो सोल पेरेंट्स इस कलर को डिनोट करता है, ये कलर, ये देखो 26% हो गया। इसके बाद देखो single people without children account for the second highest proportion with 24। Single people, बच्चों, बच्चे जिनके साथ नहीं रहते, वो गरीबी में है, उसका प्रतिशत है 24, जो कि सेकेंड हाईएस्ट प्रोपोर्शन है। अब देखो यहाँ पर क्रिएशन, क्रिएटिविटी किसे कहते हैं, 20 इनमें अगर हम इस डेटा को अच्छी तरीके से एनालाइज करते हैं तो अब अच्छी तरीके से देखो कि इस 26% के बाद सेकेंड हाईएस्ट प्रोपोर्शन कौन सा है, ये 24% है। तो ये सेकेंड हाईएस्ट यहाँ पर लिखा नहीं था, लेकिन ये जो आंसर दे रहा है उसने इस चीज़ को ट्रेस कर लिया और उसने ये लिख दिया कि जो ये सेकेंड हाईएस्ट प्रोपोर्शन है सिंगल पीपल विदाउट चिल्ड्रन, जो कि 24% है। इसके बाद in contrast to couples without children that accounts for just 9%। 9% मतलब ये जो 9% है आप देख पा रहे हो ये वाला पोर्शन, ये क्या है, कपल विदाउट चिल्ड्रन। तो मतलब in contrast to couples without children that accounts for 9%। ये टर्म आपको यूज करना होगा, दैट अकाउंट्स फॉर मतलब इनकी संख्या, या ये टर्म यूज करोगे तो वो अच्छा होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर, यहाँ पर अकाउंट फॉर देखो यहाँ पर लगाया गया है, यहाँ पर अकाउंट फॉर लगाया गया है विथ चिल्ड्रन। अब यहाँ पर देखो couples with children account for 15% of the poor household. गरीब में सिर्फ जो 15% है वो कपल्स विथ चिल्ड्रन है, जहाँ 15% कपल विथ चिल्ड्रन है, ये आप देख पा रहे हो 15% ये वाला पोर्शन जो है। Single aged persons and aged couples proportions for 12% together for poor household. इसने क्या किया, सिंगल एजेड पर्सन और एजेड कपल को ऐड कर दिया है, ठीक है, क्लियर। मतलब इस 7 और 5 को इसको ऐड कर दिया है 12%। ये भी एक क्रिएटिविटी है, यहाँ पर नहीं था लेकिन यहाँ पर उसने दिखाया है। तो ये डिस्क्राइब कर दोगे आप कौन सा पर्सन कितना है। अब स्टूडेंट्स आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ, आप बिल्कुल भी ये मत समझो कि हर वक्त ये गोल गोल ऐसा पाई चार्ट के रूप में आएगा, ग्राफ के रूप में भी आ सकता है। तो ग्राफ के रूप में भी आएगा तब भी आपको बॉडी में इस तरीके से बोलना होगा।
ऐसे ही डिस्क्राइब करना होगा। अरे वो ग्राफ रहेगा तो डेटा तो रहेगा ना उसमें, उस डेटा को यहाँ पर बोलना होगा। अब आते हैं तीन नंबर पार्ट, जो कि सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है। ये आपका एरिया है, आपका क्रिएटिव एरिया है। मतलब यहाँ पे कोशिश करना कि अब ऐसे डेटा को रखो जो आप इसको एनालाइज करके खुद से निकाले हो स्थिति के बारे में। बहुत मुश्किल है, तो बहुत मुश्किल है जिनके लिए ये निकालना बेहद मुश्किल है। सीधा रास्ता पहले नहीं बोलना चाहिए, लेकिन फिर भी यहाँ पर बोल रहा हूँ। वो देखो यहाँ पर ये जो सात और पाँच ऐड किया है, बारह परसेंट किया है, ये जो सेकेंड हाईएस्ट लिखा है, इसको आप इस पोर्शन में लेके आ सकते हो अगर आपके दिमाग में जल्दी से कोई ख्याल नहीं आ रहा। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ जो मतलब आप इसे एनालाइज करके पूरा निकाल पाए हो, इससे आपको क्या पता चला, अपनी फीलिंग्स जो है वो यहाँ पर लिखना है, क्रिएटिव एरिया है। यहाँ पर देखो overall 14% of household in UK were living under poverty. चौदह प्रतिशत जो हाउस होल्ड है यूनाइटेड किंगडम में, वो ओवरऑल 14% वो गरीबी के अंडर में है। The younger generation had a greater poor percentage than the than their aged counterparts. तो जो यंगर जनरेशन है वो ज़्यादा गरीबी में है एजेड मतलब जो ओल्ड है, old counterparts. Couples without children had better economic conditions than those with children. जो कपल हैं जिनके बच्चे के साथ जो नहीं रह रहे हैं, उनका कंडीशन उन लोगों से बेटर है जो बच्चे के साथ रहते हैं। ठीक है, अब आप इसको ये पहला वाला तो पहला लाइन ये 14% एनालिसिस को कैसे मिला, तो आ जाते हैं यहाँ पर। यहाँ पर आप देखो 14% दिया हुआ है। 14% में क्या ऑल हाउस होल्ड लिखा हुआ है, क्लियर, ऑल हाउस होल्ड लिखा हुआ है। अब इसको इसने किस तरीके से एनालाइज किया, वो बोला है कि 14% of all households in the UK were living under poverty. United Kingdom में 14% हाउस होल्ड पॉवर्टी में रहते हैं, ठीक है, ओवरऑल। इसके बाद द यंगर जनरेशन, ये इसका क्रिएशन देख लो, the younger generation had a greater poor percentage than the aged counterparts. Younger generation का पुअर परसेंटेज ज्यादा है एजेड से, क्यों? क्योंकि आप ये यंगर जनरेशन देखो, अगर आप, आप ऐड करते हो जो जिसमें बच्चे हैं, ठीक है, ऑल हाउस होल्ड है, इन सबको अगर आप ऐड करोगे तो जिसमें बच्चे हैं, बच्चे नहीं हैं, नहीं बच्चे जिसमें है एग्जिस्ट कर रहे हैं, उसकी संख्या इनसे भी बढ़ जाएगी, यानी कि सिंगल रह रहे हैं उनसे भी संख्या बढ़ जाएगी।
तो वो क्योंकि वो अगर गरीब परिवार के अंदर में आ गए बच्चे तो, तो वो तो गरीबी में ही है। उसके बाद ये लास्ट वाला जो sentence couples without children had better economical condition than those with children. जो कपल चिल्ड्रेन के बगैर रहते हैं उनका इकोनॉमिक इकोनॉमिक कंडीशन अच्छा है, और जो बच्चों के साथ रहते हैं उनका कमज़ोर है। तो वो कहाँ से मिला इसको? उसको यहाँ से ही मिल रहा है। क्यों? क्योंकि अगर हम इसको देखो, ये जो सिंगल है, ये एक सिंगल हम मिल गया कि सिंगल विदाउट मतलब विदाउट चिल्ड्रन है। अब इस ब्लू पॉइंट को भी ले लो, इसको 24 और 9 अगर हम ऐड करते हैं, इसको हम ऐड करते हैं 24 और 9 तो कितने होते हैं? 33% होता है, ठीक है। ये 33% है जिसमें परिवार है, उसमें चौबीस और नौ जिसमें ये सिंगल है, तो इसको चौबीस और नौ हम ले लेते हैं। और फिर आप इसमें एजेड कपल को भी जोड़ दो तो ये पाँच हो गया। सिंगल एजेड को भी आप जोड़ दो तो पाँच सात बारह हो गया। अगर आप इसको ऐड करते हो बारह और इधर थर्टी थ्री तो forty three, forty four percent, बाकी जो फोर्टी फोर, बाकी, तो बाकी कितने रह गए इसको आप देख लो, फिफ्टी सिक्स परसेंट रह गया ना। इनका, इनमें तो बच्चे हैं, ये वाला पोर्शन में तो बच्चे हैं एक परिवार के साथ। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बच्चे जिस परिवार के साथ है वो यंगर जनरेशन है। तो फिफ्टी फोर परसेंट में अगर बच्चे हैं तो बच्चे की कंडीशन खराब है, ज़्यादा पॉवर्टी में है। ये लोग संख्या में इनका परसेंटेज कम हो रहा है, मतलब ये गरीबी के रेखा से थोड़ा सा, गरीबी जो रेखा है उसमें से इन लोगों का स्टेटस ऊपर में आता है, मतलब इन लोगों की संख्या जो प्रतिशत है वो कम है। यही मैं मैं बताऊंगा यहाँ पर। तो इसको एनालिसिस, तो मतलब पहला पैराग्राफ चार्ट के बारे में बताओ कि वो क्या बता रहा है, दूसरा पैराग्राफ जो डेटा है उसको एक पैराग्राफ के रूप में दिखा दो कि ये ये और ये वाला पोर्शन आपका क्रिएटिव एरिया है, ठीक है। तो मुझे समझ में, मैं समझता हूँ कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी सवाल रहता है तो मुझे ज़रूर पूछना।